Hi friends, welcome to my channel. मैं हूं Shalini. Purplle.com पे चल रही है I heart beauty sale. तो मैंने परचेज़ किया है ये सब कुछ और ये नॉन स्पॉन्सर वीडियो है। तो चलो वीडियो में आगे बढ़ते हैं और देखते हैं मैंने क्या क्या परचेज़ किया है और क्या क्या ऑफ़र में मुझे मिला है।
तो ये काफ़ी
सारे प्रोडक्ट हैं जिसमें मैंने तीन चार प्रोडक्ट ऐसे हैं जो परचेज़ किए हैं, बाकी छोटा मोटा जो है मुझे फ्री में मिला है। यानी कि अभी एक ऑफ़र चल रहा है और 12 अगस्त तक है ये। और उसमें आप जो भी उसमें ऑफ़र में प्रोडक्ट है ना उसे परचेज़ करते हैं, अपने फेवरेट जो भी आप ब्रांड पसंद करते हैं, जो भी प्रोडक्ट पसंद करते हैं उसके हिसाब से कुछ ऑफ़र हैं। और और ये वाटरमेलन वाला फेस वॉश है और ये बहुत ज़्यादा अच्छा है। जी हाँ, मैंने इसको है ना सैंपल में परचेज़ किया था, तो उसको मैं दो बार सैंपल में ले चुकी। सैंपल वाले में यानी कि 1500 ml का एक आता है छोटा सा ट्यूब, तो वो मैं यूज़ कर चुकी हूँ और ये मुझे काफ़ी पसंद आया है। Watermelon refresh gel face wash है, विटामिन सी एंड क्यूकम्बर के साथ में मिलता है और इसको यूज़ करने पर है ना सीरियसली बहुत फर्स्ट टाइम यूज़ में ही काफ़ी अच्छा ग्लो आता है। इस पर मैं स्पेशल आपके साथ एक वीडियो शेयर करूँगी कि ये आ, किस टाइप आ, किस टाइप की स्किन वाले इसको यूज़ कर सकते हैं। और ये कंट्रोल करता है एक्सेस ऑयल को और S L S and S L E S free है, ऑयली एंड कॉम्बिनेशन स्किन वाले इसमें लिखा हुआ है। 100 ml की इसकी क्वांटिटी है, लेकिन प्रॉपर रिव्यू मैं आपके साथ बाद में शेयर करूँगी। और ये काफ़ी अच्छा फेस वॉश रहने वाला है। तो चलो देन उसके बाद में मैंने लिया है टोनर। टोनर मैं काफ़ी टाइम से सर्च कर रही थी कि मैं कौन सा टोनर लूँ जो मेरी स्किन को सूट है। अभी तक मैं रोज़ वाटर यूज़ कर रही थी। टोनर ना एक्चुअल में होता है हमारे पोर्स को टाइट करने के लिए, तो मैंने Dot & Key में सेम ही रेंज में लिया है watermelon and vitamin C cucumber वाला। तो ये एक्चुअली मुझे फेस वॉश इतना अच्छा पसंद आया है ना, तो मैंने टोनर भी इसी का ही लिया, जिससे कि आ, मुझे थोड़ा सा कॉन्फिडेंस था कि ये मेरी स्किन को सूट आएगा और कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं मिलेंगे। ज़्यादातर ऐसा होता है कि टोनर मुझे सूट नहीं आता है सिवाय रोज़ वाटर के, वो भी विश केयर का जो मैंने एक शेयर किया हुआ है। देन ये भी सेम ही है, नॉन स्टिकी फार्मूला से बना हुआ है <clears throat> और सॉरी 150 ml इसकी क्वांटिटी मिल जाती है। पैकेजिंग की मैं बात करूँ तो इसकी आ, पैकिंग अच्छी है। ये आ, पूरा जो बोतल है ना वो प्लास्टिक में है और अभी मैं इसे थर्ड टाइम यूज़ कर चुकी हूँ। अभी आप देख सकते हैं इसको, तो काफ़ी कम क्वांटिटी में लगता है, लेकिन इसका बस मुझे माइनस पॉइंट यही लगा है कि ये स्प्रे में नहीं आता है। स्प्रे में होना चाहिए टोनर, क्योंकि हाथ में लेकर के यूज़ करने में है ना बहुत अजीब सा लगता है। मतलब ऐसा लगता है या तो ज़्यादा लग गया है या कम, सेम अच्छी क्वांटिटी में फेस पे नहीं लग पाता। तो स्प्रे में होना चाहिए, अदरवाइज़ ये काफ़ी अच्छा है। जब मुझे रिसीव हुआ था मॉर्निंग में मैंने इसको यूज़ किया है, नाइट में किया है, देन अगेन आज मॉर्निंग में यूज़ किया है। तो हाँ, ये ग्लो देता है जैसा ही ये खुद कहते हैं, और ये पोस्ट को टाइट कर देता है, क्यूकम्बर है इस वजह से। और काफ़ी मैं इसके बारे में डिटेल में शेयर करूँगी क्योंकि अभी बहुत लंबी वीडियो हो जाएगी। तो ये काफ़ी अच्छा है, अल्कोहल फ्री मिलता है ये प्रोडक्ट। तो आ, कोई और प्रोडक्ट मैंने इसके अलावा बस एक लिप बाम यूज़ किया है, इसका भी मैंने वीडियो शेयर किया है। एक विटामिन सी वाली भी एक क्रीम है, वो भी यूज़ किया हुआ है, छोटी सी डिब्बी है, तो उसको मैं कभी कभार यूज़ करती हूँ, तो कभी मुझे उसका कोई साइड इफ़ेक्ट तो नहीं लगा। तो प्रॉपर मैंने कंटिन्यूसली उसे यूज़ कभी नहीं किया। तो फेस वॉश तो डेफिनेटली मैं आ, ये थर्ड बोतल है, थर्ड ट्यूब मैं बोलूँगी, छोटी छोटी मैंने पहले यूज़ की थी, देन उसके बाद मेरे थोड़ा सा कॉन्फिडेंस बढ़ा तो मैंने ये परचेज़ किया है। बहुत सारे नेगेटिव रिव्यू वगैरह सब कुछ चेक करने के बाद में मैंने इसे लिया है, तो मैं बाद में स्पेशली शेयर करूँगी। सेम ही रेंज में मैंने लिया है मॉइस्चराइज़र डॉट एंड की का, सेम ही है, वाटरमेलन कुकुम्बर वाला है। तो ये जेल बेस है जो इसका भी फॉर्मूला है। सिक्सटी एम एल इसकी क्वांटिटी है। तो ये कुछ इस तरीके से कांच की बोतल है, कांच की शीशी है ये, बाकी ये प्लास्टिक का है। मुझे ये भी कांच का लग रहा था लेकिन ये कांच का है। और एक ही बार मैंने इसको लगाया है, जेल फॉर्म में है, तो कई बारी ये काफ़ी या तो अभी समर है इस वजह से, लेकिन ये है ना कुछ इस तरीके से है, बहुत ज़्यादा अच्छा है। लेकिन क्यूकम्बर वाली जो कड़वाहट वाली जो स्मेल आती है ना, वो वाली इनमें एक स्मेल आती है जो ये फेस वॉश और ये सब है, तो काफ़ी अच्छा मतलब कूलिंग कूलिंग सा लगता है फेस पर। लेकिन ये कितना ज़्यादा इफ़ेक्टिव है इसको कई बार यूज़ करने के बाद ही मुझे पता चलेगा। मैं सेम रेंज में काफ़ी लेना चाह रही थी कि मुझे एक सीरम भी मिल जाता, लेकिन वो नहीं लिया है मैंने। फ़िलहाल मैंने सोचा कि इनको यूज़ किया जाए। और इसके साथ में मिलता है वही एक स्पैचुला यूज़ करने के लिए, जो मुझे लगता है कि अगर मैं इससे निकाल के हैंड पे लूँगी तो डेफिनेटली मुझे इसे भी दोबारा क्लीन करना पड़ेगा, तो मैं इसका यूज़ तो बिल्कुल नहीं करने वाली हूँ। बाकी इस क्रीम को मैंने एक बार लगाया है। उसके बाद मैंने लिया है बीट रूट का ये Alps Goodness का ब्रांड से hundred percent natural beetroot powder है ये।
और Alps Goodness में काफ़ी सारे रेंज में है, आप बहुत तरीके के पाउडर इसमें ले सकते हैं। तो मैंने बीट रूट का लिया क्योंकि मुझे अपनी हेयर पे, स्पेशली हेयर के लिए, वैसे तो इसको आप अपनी बॉडी पे, फेस पे लगा सकते हैं, अच्छा ग्लो आता है। बहुत मैंने सुना है बीट रूट के बारे में, मैंने कभी भी बीट रूट जो है यूज़ नहीं किया है पर्सनली, तो मैं इसका यूज़ करने वाली हूँ। और मुझे हेयर के लिए चाहिए था कि मैं इसको हेयर पे लगाऊंगी तो क्या बरगंडी वाला कलर मुझे मिलेगा। तो let's see कि इसको मतलब कैसा कलर ये मुझे देता है और स्किन के लिए कितना अच्छा रहता है। तो मैं एक चीज़ इंग्रेडिएंट्स में ना सिर्फ आपको क्लियर कहा जाएगा कि ये बीट रूट ही है इसमें, और मैंने बहुत सारे इसके पाउडर चेक किए हैं। पर्सनली वैसे मंगाया सिर्फ यही है। तो इसमें इंग्रेडिएंट्स में केवल एक ही चीज़ दी हुई है कि बीट रूट है ये। हेयर्स पे लगाऊंगी ना तो मैं शेयर करूंगी और उम्मीद करती हूँ जैसा मैं सोच रही हूँ वैसा ही मुझे कलर मिले, क्योंकि मैं कलर कर कर के बहुत ज़्यादा थक गई हूँ और मुझे अब कुछ ऐसा चाहिए जो ऑर्गेनिक हो। तो then ये तो थी मेरी परचेजिंग। और उसके साथ में मुझे मिला है फेस वॉश Dot & Key का ही, क्योंकि मैंने प्रोडक्ट इसके लिए है। तो आप जो भी प्रोडक्ट लेंगे उसके हिसाब से ऑफ़र आप चूज़ कर सकते हैं। एक इसमें पहले से ही सेलेक्टेड था कि मतलब इसमें कोई ऑप्शन नहीं था, कुछ चूज़ नहीं कर सकते थे, बट एक मैं आपको चूज़ करने के लिए मिल जाता है, तो मैंने फिर ये वाला लिया है। दोनों डिफरेंट हैं, वो वाटरमेलन में है और ये barrier repair hydrating gentle face wash sulphate free वाला है, और ये है cica calming blemish clear clearing face wash है। तो इसमें ग्रीन टी है। अगर स्किन किसी की बहुत ज़्यादा ऑयली है, कभी-कभी स्किन जिन लोगों की कॉम्बिनेशन है उनको भी, ऑयली वालों को भी, तो ये काफ़ी अच्छा रहने वाला है। ब्लैमिश क्लियरिंग मतलब जिनको बहुत ज़्यादा डार्क स्पॉट्स वगैरह हो जाते हैं फेस पर इधर, तो मैंने भी सोचा है कि एक बार इसको यूज़ करते हैं। ये फ्री में था, उधर ऑप्शन बहुत सारे मिल जाते हैं, तो ये मैंने चूज़ किया। तो मैं इसे यूज़ करके देखना चाहूँगी। मुझे सूट नहीं आया तो मेरे हस्बैंड की तो ऑयली स्किन है तो वो उनको सूट आ जाएगा, क्योंकि मैंने रिव्यूज़ चेक किए हैं कि इससे है ना स्किन बहुत ज़्यादा ड्राई हो जाती है और मेरी स्किन ड्राई सेंसिटिव है। तो देखते हैं कि ये वर्क कैसा करता है। छोटा सा ट्यूब है, ऐसे ही ट्यूब मुझे आ, मिला था इस वाले में, तो ये काफ़ी अच्छे रहते हैं। अगर आप कोई भी प्रोडक्ट ट्राई करना चाहते हैं तो आपको इस टाइप के प्रोडक्ट मिल जाते हैं। फिफ्टीन एम एल का मिलता है दोनों, और दोनों को मैं यूज़ करने के बाद इसका रिव्यू शेयर करूँगी कि ये परफेक्ट है या नहीं। ड्राई सेंसिटिव स्किन और कॉम्बिनेशन नॉर्मल किस टाइप के स्किन वाले इसको यूज़ कर सकते हैं, तो इसमें ऑप्शन में मिल जाता है। Then उसके साथ में मुझे मिला है एक और एवर यूथ का मेरा पहला फेस स्क्रब, ये एक पाउच है और छोटू सा पाउच मिला है मुझे। तो देन इसका आ, मैंने है ना फर्स्ट टाइम यूज़ किया था स्क्रब, जब आई थिंक मैं फर्स्ट ईयर में होंगी, तो उस वक्त बहुत ज़्यादा ब्रांड चीज़ें पता नहीं रहती थी, जो भी कोई दूसरा रिकमेंड कर देता था कि ये अच्छा है तो यूज़ कर लेते, तो बहुत गिने चुने प्रोडक्ट हुआ करते थे। मैं इसका प्राइस देख रही हूँ, फिफ्टीन रुपीज़ का मिलता है, पंद्रह रुपये का ऐसा पाउच मिल जाता है और मे बी शायद किसी भी शॉप पे ये मिल जाते होंगे कुछ इस टाइप से पाउचेस। तो इस पर पीछे पूरा डिटेल लिखा हुआ है। वॉलनट एक्सफोलिएटिंग स्क्रब है ये, तो इसका यूज़ करूँगी तो मैं फिर से दिखाऊंगी क्योंकि मुझे है ना काफ़ी टाइम हो चुका है। मैं इसका पील ऑफ मास्क यूज़ करती हूँ, वो बहुत अच्छा है। ऑफ़र में मैं दो ले लेती हूँ और हर बार मैं मतलब बहुत टाइम से उसका यूज़ कर रही हूँ, बहुत अच्छा पील ऑफ मास्क होता है। मैं इसका यूज़ करके दिखाऊंगी मैं। और देन उसके बाद में मुझे फुल साइज़ मिला है एवर यूथ का ही स्क्रब और सनस्क्रीन। ये buy one get one free वाला ये ऑप्शन में नहीं था, ये फ्री था जो मैंने प्रोडक्ट लिए हैं उसके साथ में। तो ये मुझे पहले लग रहा था कुछ शायद पाउचेस वगैरह होंगे, लेकिन ये काफ़ी बड़ा निकला है। और मुझे ऐसा लगता है कि मैं ये जो ये टैन रिमूवल वाला स्क्रब है चॉकलेट एंड चेरीज़ के साथ में, तो दोनों ही सेम ही रेंज के हैं। तो मैंने अभी तक इसको निकाल के नहीं देखा है। ये सन ब्लॉक यानी कि सनस्क्रीन है, तो इसका यूज़ कर सकते हैं। और with cherry UVA and UVB protection, non sticky बोला गया है। और देखते हैं भाई, थोड़ा सा येलोइश टोन में है ये, इस तरीके से येलोइश येलोइश लग रहा है। इवन मैं सच बोलूँ ना तो आ, कुछ टेक्सचर वैसा है फेयर एंड लवली टाइप, उससे थोड़ा सा लाइट। तो जब मैं इसका यूज़ करूँगी तो मैं बताऊँगी कैसा है सनस्क्रीन। और ये अच्छा निकलना चाहिए। एवर यूथ के ज़्यादातर प्रोडक्ट बहुत अच्छे हैं, तो आ, देखते हैं बाकी इसका। ओके, ये इस तरीके से निकलता है। ये है सेम स्क्रब है ये। तो ये था मेरा लास्ट प्रोडक्ट और उन सब के साथ में मुझे ये फ्री मिला, तो इसका मैं अलग से यूज़ करके, यानी कि ये स्क्रब और सनस्क्रीन कैसे रहने वाले हैं, कैसे हैं। और मुझे ऐसा याद आ रहा है कि शायद मैं इसमें ये वाला स्क्रब यूज़ कर चुकी हूँ और मुझे सूट आया था, यानी मतलब मैंने एक चॉकलेट वाला यूज़ किया हुआ है, बट मुझे बिल्कुल याद नहीं है वो एवर यूथ का था या किसी और ब्रांड का था। तो शायद मुझे चॉकलेट वाली सूट नहीं आते हैं। तो ये थी मेरी शॉपिंग स्किन केयर प्रोडक्ट के साथ। और कैसा लगा आप लोगों को मेरा ये वीडियो, पसंद आया हो तो इसे लाइक करना, शेयर करना और मेरे चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना। मैं मिलूंगी नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट प्रोडक्ट के साथ, तब तक के लिए bye bye and thanks for watching, bye.